एक बार फिर से इस चैनल पर आपका स्वागत। दोस्तों, आप जानते हैं कि इस समय Monsoon दक्षिण मध्य व पूर्वोत्तर भारत के राज्यों पर सक्रिय बना हुआ है। Monsoon के आगमन की प्रतीक्षा उत्तर पश्चिम भारत सहित देश के कई राज्यों पर चल रही है। भीषण गर्मी से लोगों का हाल बुरा है। भारत की कृषि अर्थव्यवस्था Monsoon पर निर्भर करती है। अगर Monsoon बेहतर होता है तो भारत की कृषि अर्थव्यवस्था भी बेहतर रहती है। लेकिन Monsoon जिस तरह से 2023 में निराशाजनक प्रदर्शन के साथ आया और उसने जल्द ही समाप्ति कर ली, लेकिन इस साल Monsoon 2024 में प्रगति के साथ साथ Monsoon का व्यापक प्रभाव भी नजर आएगा। Monsoon एक नई तेजी के साथ आगे बढ़ेगा। Monsoon देश के उन राज्यों को भिगोएगा जहां पर इस समय इंतजार, प्रतीक्षा और हम कह सकते हैं कि भीषण गर्मी से झुलसते लोग तरस रहे हैं। तो जल्द ही Monsoon की एंट्री होगी उन राज्यों में जहां पर इस समय भीषण गर्मी पड़ रही है। मैं कुछ नाम ले लेता हूं आपके सामने जहां पर तापमान लगातार 40 डिग्री तक बने हुए हैं। राजस्थान का क्षेत्र पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है और साथ ही साथ मध्य प्रदेश के भी कई इलाकों में गर्मी का सितम है। उत्तर प्रदेश पर इस साल व्यापक गर्मी के साथ साथ भीषण गर्मी पड़ती हुई नजर आ रही है। तापमान जिस तरह से 48 से 50 डिग्री तापमान को छू रहे हैं, ऐसे में गर्मी जिस तरह से पड़ रही है तो भारी बारिश को लेकर भी उम्मीदें ज़्यादा रहेगी, क्योंकि जिस तरह से भीषण गर्मी पड़ रही है तो भीषण बारिश के संकेत भी आपको नजर आएंगे। धरती सूख रही है, बारिश की बूंदों को लेकर इंतजार चल रहा है, तो ये इंतजार जल्द खत्म होगा क्योंकि बंगाल की खाड़ी पर बनने वाला है सिस्टम और ये सिस्टम जल्द ही इंटेंसिफाई होता हुआ आगे बढ़ेगा। देश के उन राज्यों में बारिश देगा जहाँ पर इस समय सूखा बना हुआ है। तो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आपसे एक छोटा सा निवेदन रहेगा, वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपके पास सभी अपडेट जो है बारिश को लेकर, संभावनाओं के ऊपर, Monsoon के ऊपर जो है सबसे पहले आपके इस मोबाइल की स्क्रीन पर पहुंच जाए। Monsoon की सक्रियता के बीच बंगाल की खाड़ी पर बनने वाले सिस्टम की हम बात करते हैं, क्योंकि यही सिस्टम इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाला है बारिश को लेकर आगामी समय में उत्तर भारत के राज्यों पर। तो क्या उम्मीदें हैं बारिश को लेकर? अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ ये सिस्टम कब तक बनेगा, क्या उम्मीदें हैं इस दौरान, तो दोस्तों आपको बता दूं कि 26 जून से 27 जून के बीच में बंगाल की खाड़ी पर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन डेवलपमेंट होगा। इसके अलावा ये सिस्टम आगे बढ़ता हुआ 27 जून तक उम्मीद है कि एक Low Pressure एरिया में बदल जाएगा और ये सिस्टम जो है वो लगभग आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश के उत्तरी क्षेत्रों में और उड़ीसा के भुवनेश्वर के ऊपर आने वाला है। और अब ये सिस्टम आप देखिए लगातार इस तरह से आगे बढ़ता हुआ, पहले तो उत्तरी दिशा में सिस्टम आगे बढ़ेगा आप देख सकते हैं, और फिर लगातार आगे बढ़ता हुआ ये सिस्टम भुवनेश्वर को पार करेगा, उड़ीसा को पार करता हुआ ये सिस्टम मध्य प्रदेश की ओर लगातार प्रूव करेगा, क्योंकि मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से सिस्टम इंटेंसिफाई होता हुआ आगे बढ़ेगा। मॉडल फोरकास्टिंग के अनुसार अगर हम देखें तो ये कम दबाव का क्षेत्र इंटेंसिफाई होता हुआ आप देखिए कि किस तरह से भुवनेश्वर पर पहुंच रहा है। भुवनेश्वर जाते ही इस सिस्टम ने अपनी इंटेंसिफाई हवाओं के साथ Monsoon को और आगे बढ़ाने में प्रोग्रेस कर, करेगा और उम्मीद है कि इस सिस्टम के चलते मध्य प्रदेश, राजस्थान तक भीषण बारिश होगी। साथ ही साथ आप देखिए 29 जून की अगर बात की जाए तो 29 जून तक ये सिस्टम जो है वो धीरे धीरे छत्तीसगढ़ के ऊपर पहुंच जाएगा और उम्मीद है कि यही सिस्टम आगे बढ़ता हुआ मध्य प्रदेश में भारी बारिश देगा। और इस बीच अगर हम देखें तो राजस्थान के ऊपर काफ़ी तगड़े बादल आपको बनते हुए नजर आएंगे। अट्ठाईस उनतीस जून के आसपास और भीषण गर्मी से काफ़ी बेहतर राहत मिलेगी। हालांकि अगले दो चार दिनों के दौरान भी बारिश की उम्मीदें हैं, लेकिन जब Monsoon एक्टिव होगा और Monsoon की वो भीषण बारिश होगी, वो बारिश आपको सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस जून के आसपास नजर आएगी और काफ़ी बेहतर राहत आपको रहेगी, क्योंकि काफ़ी लंबे इंतज़ार के बाद जिस तरह से Monsoon का इंतज़ार आपने किया और अब ये इंतज़ार आपका खत्म होता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं जीएफएस मॉडल की कि वो क्या कुछ दिखा रहे हैं, क्या संभावना है बंगाल की खाड़ी में बनने वाले सिस्टम के आगे बढ़ने को लेकर। चाहे प्री Monsoon सीज़न हो या Monsoon सीज़न, बंगाल की खाड़ी पर जब भी कोई सिस्टम बनता है, चाहे वो अरब सागर पर हो या बंगाल की खाड़ी पर, तब देश में उम्मीदें बढ़ती है बारिश को लेकर, क्योंकि सबसे अधिक प्रभावी सिस्टम बंगाल की खाड़ी में बनने वाला सिस्टम होता है जो बारिश को लेकर भारत की ओर बढ़ता है और इससे हमें उम्मीद रहती है Monsoon की प्रगति को लेकर, Monsoon के प्रभावी होने को लेकर। दोस्तों, बंगाल की खाड़ी पर उम्मीद है कि जल्दी एक सिस्टम बनेगा। लगभग मैंने आपको बताया कि उनतीस तीस जून के आसपास एक सिस्टम बनेगा जो आगे बढ़ता हुआ लगातार प्रभावी होगा और देश के कई राज्यों में बारिश देगा। आप इस सिस्टम का रुख देख सकते हैं कि ये सिस्टम किस तरह से मध्य भारत की ओर बढ़ेगा, मध्य प्रदेश को पार करेगा और फिर राजस्थान में भी भीषण बारिश देता हुआ हमें नजर आएगा। तो इस सिस्टम के कब तक आने की संभावना है दोस्तों, तीन और चार जुलाई तक ये सिस्टम जो है वो मध्य प्रदेश के ऊपर पहुंच जाएगा, ऐसी उम्मीदें हैं। फिलहाल आप देख सकते हैं मॉडल स्क्रीन पर कि किस तरह से सिस्टम बनेगा। ये सिस्टम इंटेंसिफाई होगा, छत्तीसगढ़ को कवर करेगा, उसके बाद मध्य प्रदेश के पूर्वी इलाकों में उत्तरी क्षेत्रों को प्रभावित करता हुआ पश्चिमी मध्य प्रदेश में भारी बारिश देगा, उत्तरी मध्य प्रदेश में भारी बारिश देगा और फिर आप देखिए कि किस तरह से ये सिस्टम गुजरात राजस्थान पर पहुंच जाएगा और वहां पर भी भारी बारिश देता हुआ नजर आएगा। दोस्तों, 28 जून से लेकर 4-5 जुलाई तक ये सिस्टम काफ़ी ज़्यादा प्रभावी रहेगा और इसका सफ़र जो है वो मध्य प्रदेश राजस्थान तक रहेगा। तो इस बार भीषण बारिश इस दौरान होने की संभावना है, Monsoon पूरी तरह सक्रिय रहेगा। इसके अलावा 8 जुलाई से लेकर 15 जुलाई के बीच में एक और सिस्टम बनेगा जो भी काफ़ी ज़्यादा इंटेंसिफाई रहेगा। तो ये रहा सिस्टमों से जुड़ा हुआ कुछ अपडेट और लगातार बंगाल की खाड़ी में बनने वाली हलचल के ऊपर मेरी नज़र रहेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लगातार आप चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।